करना जगर में आपका बहुत बहुत स्वागत है चुनाव श्रायद जल्दी हो या जल्दी नहीं तो कम से कम लगता है कि राजमतिक दलों को जल्दवाजी जरूर है कि जतना जल्दी वो करवा पाएं क्योंकि जो माहौल बना जा रहा है बन रहा है उससे साफ साफ लग रहा है कि तमाम सियासे दल अब इस कसरत में जुटे हुए हैं कि क्यों किसके साथ कैसा समिकरन बिठा सकता है पहले का गठवंदन तूटावा नजर आ रहा है नए गठवंदन एक नहीं दो नहीं कई गठवंदनों की तलाश की जा रही है और ये गठवंदन जाहिर है ना तो पहले कोई विचार आधारित था और नहीं अब किसी विचारों पर आधारित होगी ये सिर्फ और सिर्फ सत्ता आधारित गटबंदन की तलाश की जारी है ये देश में उसी को तराशा भी जारा है यहां विचारों की कलपना करना ही शायद यूग एक मुर्खता है तो बहुत बड़ी बात नहीं है जिस तरह से नए साथी के तलास किये जा रहे हैं एक नेता आज किसी दूसरे अब एक ही पार्टी के नेता अगर किसी त्यागी ममताब एनरजी से मिलते हैं तो सिर्था राम चुडी सरद्यादल से मिलते हैं एक फेडरल फ्रेंट की बात करते हैं तो दूसरा आप जानते हैं थर्ड फ्रेंट की बात जो पुरानी बात है उसको दोहराते नजरा रहें कई तरह की बातचीत लगातार जारी है उधर बिहार में अगर देखे नितीश कुमार और बीजे आरना अंदाज में नितीश कुमार ने आज कहा है कि नरेंदर मोधी दवा है मरने की आपको दिखाते हैं अपना एजेंडा बीजेपी जेडियू गटबंदन का तूटना तै नितीश ने का नरेंदर मोधी है मरने की दवा गटबंदन बचाने की कोशिश टाइटाइटाइफिश मोधी पर कॉंग्रेस में भी कल है मोधी को चुनो की बताने पर जैराम रमेश को विजेपी जॉइन करने की दी सला और नितीश ने ममता से संगे मोर्चे पर तो ये चूरी ने शरद यादफ से थर्ड फ्रंट पार की बात बड़ा सवाल किसके बनाए फ्रंट में शामिल होगा जदियू तो सबसे पहले हम बात करेंगे भाजपा और जेडियू गटवंदन की इंडिये में तूट लगभगता है क्योंकि तवाम तरह के जो कवायद किये जा रहे हैं इस कवायद के बीच में जो अलग बयान आए एक तरफ नितीश कुमार कहते हैं नरंदर मोदी मरने की दवा है तो दूसरी तरफ शरद यादब कहते हैं कि उन्होंने बीजेपी को कोई अल्टिमेटम नहीं दिया है प्रधान मंत्रीपत को लेके हमारे साथ है राज सभा के शांसद है अहमद अदीव सहाब है हमाई साथ वरिष्ट पत्रकार है अफदेश कुमार और उपेंदर प्रसाद उपेंदर जी यह जो तीन दिन से चल रहा है और दो दिन के बाद यह नर्णे लिया जाएगा यह पूरे सप्ताहबर की कसरत के पीछे इसका निचोर क्या नि बैठेक कारकारी की बैठेक यह सब है जो टाइम बाइ करने के लिए है इस बीजे कोशिज कर रहे हैं अपनी तरफ से पुरी दवाव तरह से दवाव डाल रहे हैं बीजेपी नितृत पर कि वह असपश्ट कर दे कि हमारे प्रधान मंत्री नर्ण्रमोदी नहीं होंगे प्र अब उनका स्टेट्मेंट आ रहा है इससे तो लग रहा है कि उस हद तक पहुंच गया है कि अब उनका मोदी के साथ बने रहना लगभग असंभव है दूसरा आप देखिए सरद्यादव जी का तो सरद्यादव जी और नितिसकुमार में एक फर्क यह है कि सरद्यादव जी सरकार रहे जाएगी उनको कोई राजनेतिक नुक्सान ब्रक्तिजात रूप से नहीं होगा लेकिन अगर गटबंदन तूटता है तो सरद्यादव जी को उसका नुक्सान हो सकता है क्योंकि बीजेपी जेडियू का जो अगर तूटता है अब आपको लगता है कि कहीं पैच कुमार है वह नैंदर मोधी बीजेपी के अलावा वह आढवानी जी ने में बी देख लिया और अब जेडियू को ले के क्या जब अपनी मतलब है अगर बीजेपी अपना एजन्डा नहीं चेंज करती है और वो कहे यह आप सरद यादवा नितिश्कुमार जो बोल रहे हैं उसको आप बिट्विन दे लाइंस क्या आप समझने कोशिज कीजिए क्या है वो बिट्विन दे लाइंस यह है यह चाहते हैं इतना रहे थे कि हमें लग रहा था कि आप जो तीन बीसे जिसको आपने चोड़ दिया है उसको आप आगे ला रहे हैं अगर हमको यह मिल जागा कि तीन जो बिंदु है एजन्डा है उसको आप पीछे रखे हैं तब हम तब भी हम रह सकते हैं यह खासर के वैसे लोग इंको चुन सब्सक्राइब को अपनी चिंता पहले हो इमेज कॉंसर्स आडमी है और नोधी का विरुष्ट करते करते उस अस्तर तक पहुंच गया हैं कि उनके लिए पीछे आप दोनों बाते हैं जो बात आप जो चाहेंगे जिए मैं यह बोलागे उनकी क्या हैसियत रह गई है यह असली समस्या कि चाहकर भी यह कुछ नहीं कर सकते ज्यादा ज्यास्तिय अब भी उनको उनकी राय को बदल नहीं सकते हैं अफ्देश जी आपके पास आते हैं दुआ देते हैं जीने की दवा करते हैं मरने की यह कह रहें नितिश कुमार वह से भी मरने की दवा नहीं होती है मरने के लिए तो कोई की कोई जरूरत ने यह वीश दिया जा सकता है लेकिन समस्या यह है कि अगर स्वैम ही कोई व्यक्ति अपने मरने के लिए दवा ले रहा हो उसको कौन बचा सकता है अभी हमारे मित रूपेंद्परसाद जी ने बहुत सुंदर विशलेशन किया है कि अब इस समय नितिश कु चुके हैं कि अब उसमें वापस आने का कोई रास्ता नहीं बचा है यह उरीशा में नवीन पतनायक ने जो कुछ भी किया उसके बाद से इनको भी एक प्रेरना थी कि शायद हम उरीशा की पुन्राविर्ति बिहार में भी कर लेंगे जबकि वो भूल गए कि उरीशा में ए और दबा वह उनके अपने करत्रितों का यह प्रेणाम है आज इस्थिती यह है कि एक ऐसा गठ जोर जिसमें एक कुछ छोटे मोटे बयानों को छोड़ दे तो बाम दलों के बाहर सबसे बेहतर गठ जोर जिसमें बिलकुल सुमेल हो जिसमें भारतिये जनता पार्टी एक सह योगी की भूमिका में रहा हो नितीश कुमार का ऐसा गठ जोर तूटने के कगार पर पहुँच गया है गठ वंदन नहीं भी तूटा तो दोनों के मन अब तूट चुके हैं कारकरता बिभाजित हो चुके हैं जो मत्दाता लालू परसाथ के खिलाप संजुक्त हो के मत्द किये थे उनके बीच विभाजन हो चुका है और साथी साथ पूरे बिहार में जो एक मनोवैज्यानिक और सांस्कृतिक परिवर्तन हो रहा था कि भारत में बिहार में भी कुछ बेहतर हो सकता है उसको भी धक्का पहुँच रहा है तो ये नितीश कुमार स्वेम जो है अपन को दूराता नहीं है लेकिन मैं मानता हूँ कि केबल पात्र अलग होते होंगे घटनाएं अलग होती होंगी पड़िस्थीतियां अलग होंगी लेकिन उसे रूप की घटनाएं हमेशा घटती है 1977 में एक बेहतर प्रयोग को दोरी सदस्या के नाम पर जो है समाप्त कर दिया गया कुछ लोगों को ऐसे ही नितीश की तरह बिमारी हो गई कि RSS के जो सदस्या है वो जनता पाठी में नर है और वो तूट गई उसके बाद भाजपा तो चलिये सत्ता में भी आ गई लेकिन जनता पाठी नामक जीव अलग से अपनी हैसियत में इतनी कभी नहीं रहा कि स्वेम अपनी बदावलत भी सत्ता में आ सके और 1989 का जो प्रयोग था एक कांग्रेस से बाहर आये हुए विशुनात प्रताब सिंग के नितरित में हुआ मैं करा हूँ ठीक वो ही दूसरे रूप में बिहार में नितीश कुमार की अपनी नासमजी से यदिपी 77 में चात्रनेता के रूप में उपस्थित थे अगर उससे सबक लिया होता तो इस सिमा तक आगे नहीं बरते उनको दिखाई कैसे नहीं दे रहा है कि नरेंदर मोदी की नीतियों का आप विरोध करिये लेकिन उसको इतना व्यापक समर्थन है और आज तक आप उस गठ जोर के आधार पर ही सत्ता पर पहुँचे हैं उसी ने भाजपा ने प्रचार करके आपको नेता बनाया है तो इसका यह जो इस्थिती बन रही है बिहार के लिए दुरभाग्यपूर्ण है और साथी साथ रास्ट्री अस्तर पर भी इसका तूटन भावी राजनिती के लिए दुरभाग्यपूर्ण है लेकिन यह अवस्यम भावी है इसको कोई दूर नहीं कर सकता जैसा दिलीब जी आपने अपने ही वक्तवी में कहा कि भारतिये जनता पार्टी के पास इस समय नरेंदर मोदी के अलाबा कोई दूसरा विकल्प नहीं है और नरेंदर मोदी स्वयम उनके समर्थक जहां तक आगे बढ़ गए हैं वो पीछे लोटने वाले नहीं है और बीच का रास्ता उपेंजी जो कह रहा है वो निकलने के निश्चित रूप से इस समय जो विवेक सील लोग हैं जनता दलिव में चाहते हैं कि कोई बीच का रा खिवा भी कोई कारण हैं या कोई वोट नहीं देखे नतीश कुमार ने जो पावर हासिल की वो बी जे पी के आने से अपरकास वोट उन्होंने बैकवर्ट का और महा बैकवर्ड का का कार्ट खेला out Gee बिच्छ्रा का अच्छी पिच्छोर अमाहा दले दैजी उसका का तोड़के उन्होंने ये पावर हासिल की अभी उनकी ये बात समझ में आ गई कि भई उधर लालू और पासवान कठिया डालके बैठ गए और उन्होंने जो बी जे पी और नरेंद मोधी को कहना शुरू किया तो इनके पास पहला एक चारा ये था कि ये कोशिश करते रहे कि अड़वानी जी को सैकुलर फेस बता दें उसमें अपनी जान बचाते रहे हलाकि हकी ये है कि सन 47 में अगर जमीन बटी तो बान नबे में दिल बटे है और दिल बाटे अड़वानी जी ने खले खेत खलियान शहर बादार सब जगे एक बारूट से उड़ा दिया सब को एक सैकुलर फेस अटर्क बिहारी बाचवई की तो अड़वानी जी की ये सोच ये थी कि मैं अगर रहूंगा और मैं सैकुलर फेस रहूंगा तो मैं सरकार में आ जाओंगा लेकिन आरेसस ने ये सोचा कि ये बारूद सीला गया इतना करने के बार भी एक स्वासिस उपर न जिनके ओपर मुकदमें चल रहे हैं जो बेल पे हैं उनको लाओ माहूल और गरमाओ दोसों का अकड़ा पास कर लो तो बीजेपी की सोच ये रही कि अगर हम नतीज से कुछ सीटें कम करते हैं तो यूपी में और दूसरी स्टेट में हम सीटें उससे जादा बढ़ा लेंग यह उनकी फिलासफी है नतीज कुमार का मसला यह है कि वो यह सोचते हैं कि अगर मेरा वो मुस्लिम बोर्ड भाग गया जिसका एक रिजल्ट अभी उन्होंने बाई एलेक्शन में इतनी हीूज मार्जिन से वहार गए तो अब उनके पास कोई दूसरा समय करण नहीं है एक साथ आपने अपने रिमार्त में कही वह बिलकुल मैं उसे सहमत हूँ कि कोई ना पॉलिसी है ना कोई आइडियोलोजी है एक मकसद है पावर कैसे हासिल की जाए एक पावर का तरीकेकार इन लोगों ने देखा था कि नहीं आ पाए थे तेरा दिन तक बीजेपी सरकार नहीं सवासे साथ बहुत-बहुत स्वागत है आपका यह गठबंदन जो है उसका तूटना तै है कि यह अभी देखते हैं जी और जो भी यह सामने आ जाए कि जी मैं यह पूछ रहा हूं कि बीजेपी जेडियो गठबंदन तूटना तै है अब मैं क्यान उसी बात का जवाब बास में जो यह बी बात से आ उस्क्राद मैं हका कि देख घुक टूटन के आगर तूट होते हैं तो उसके पीछे न कारन है क्या उस्पे किझी बी तरह की संभावना आपको नज़र आ रही है तो आप उसको गठबंदन को बचा सकते हैं पार्टी के बीजेटी अलग पार्टी है थोनुं की अलग अलग अच्छी है हम लोग कॉनर में वह नोग नेशनलिक कामने जेंडर सा उसके काम करें ते और हमारी पार्टी की जो लाइन की वो एक सार पहले हम अपने गटमन्दन के बड़े साथियों को बता दिये थे करते हैं अब में पूछना चाहता हूं साब्यारली साहब क्या आपकी पार्टी का गटमन्दन वेक्ति से है या यह गटमन्दन कुछ मुद्धों पर आदारित गटमन्दन है देखे मुद्धे और यह बेश के परस्के अची बातों हैं जो बिल्कुल किसी कीमत पर बगार नहीं है इसलिए हमारी पार्टी मुझे लगता है कि एक दो रोज में अपने बातों पर साफ करेंगे एक तो यह पता नहीं चलता है कि विक्ति मुद्धा है या जो मुद्धे के लेकिन एक और सवाल है कि अगर नहींदर मोधी कमिनल हैं तो लालब्रिस नाढवानी कैसे शेकलर हैं आगर आप पर उनको समर्थन करते हैं तो नहीं दर मोधी जो हो जाते हैं यह यह बहुत है जसका थो वो सवाल का साइध सब्सक्राइब 1976 साथे थे अभी सावेरली साहाब पार्टी के जो अभी अंद्रूनी तमाम तरह के मामले चल रहें साइद इसलिए वो फोन से हमारे साथ बने रहना नहीं चाहते हों लेकिन दिलीब जी ये प्रस्न जो है इस प्रस्न में भी एक दुराग्रह छिपा है जी सेकुलर कौन है और क साथन में दंगों में मारे गए इसमें अगर 1200 लोग मरे हैं उसको आप फासी पर चरहने पर लगे हैं तिरानमे के दंगे भागलपूर के दंगे दिली के दंगे उनके साथ इनको बैठने में कोई समस्या नहीं है एक नरेंदर मोदी को आपने जो है निशाने पर ले लिया ह हुआ है मैं तो मेरी दिरिष्टी में मै ना तो लाल कीन साडवानी को साम प्रदाई के लिए तियार हुए है बिल्कुल हैं और मेरे को आप कहेंगे तो मैं इस समय को बिल्कुलsomething के दिकने इसंद्ही Vander मोदी को बिल्कुल जाहिर, लेकिन जो लोग, यह तो सवाल उन लोगों ने उठाया है, जो आप ने खूद कहा है, कि बिलब कि सेकुलर पनाम कहे, सेकुलर का नहीं ये केवर मुसलिम बोट का मामला है, सारे 16 परतिसत 24 में मुसलिम जीन ये इस समय देश में जो माहौल है वहां सत्ता के लिए लोग तमाम हत्कंडे अपनाते हैं अगर नितीश कुमार मुस्लिम वोट के लिए अपना रहे हैं तो उसमें गुनाह क्या है गुनाह यह है कि आप बिल्कुल एक गलत चीज को सामने ला करके आप मुस्लिम वोट के लिए कर पर रहे हैं तरह है आप बनाता आज वो बीजेपी भी कर रही है, कॉंग्रेस भी कर रही है, तमाम राजनितिक छेत्रिय दर भी कर रहे हैं, जिसमें मुझे लगता है जो बात आप कह रहे हैं कि कामिलल, सेकलर, कास्टिस्ट, रीजनल तमाम तरह के जो बाटने की जो अगर बाटेंगे नहीं तो सियासत कैसे करेंगे, यह तो देश की तमाम सियासित, जो दल है, उनकी तमाम की सोच यही है, बाटो राज करो, यह दुरभाग पुर्ण है ना, देखिए एक तरफ का अंदलिजम है, दूसरी तरफ जो जाती तोरने के रूप में राजनिती में आये थे, वो कुछ जातियों का या जात की राजनिती को खत्म कर रहे हैं, आप यह आप, आपको लग रहा हो कि चलिए इस पर अलग बहस कर सकते हैं कि नैंदर मोदी कहते हैं कि चलिए जाती की राजनिती नहीं करते हैं, हम विकास की राजनिती करते हैं, क्या इस बात को आप मानते हैं? वो कौन सी राजनिती करते हैं यह तो वो जानते होंगे लेकिन हम लोगों के परसेप्शन ये है कि मोधी सिर्फ और सिर्फ दिलों को तोड़ने की राजनीती करते हैं मीडिया में वो पॉपिलर हैं इंडस्टी और बिजनसमें की राजनीती करते हैं उनको गरीबों से दिल्चसपी नहीं है आज की की है कि बाए वह पार्टी एफिलेशन है उनकी मोबत हैं जैसे वह पता हैं यह शीतो ΜOOOO को हां हो जाएगा वह concept ये है कि ये minority को भाह ज़ादा देंगे यह परकर हम लोगों का vote दूसरी कव्म का जोड़ लेंगे जब यह सियाशत पाईदा हो जाए जब यह perception पाईदा हो जाए यह सियासत तो न verrömोदी ने पाईदा नहीं किया यह श्ね करते हैं कि आपको यह मुसल्मानों को डड़ा ड़ा के वोट लेने पार आप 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 यह मैं आप ने कहा हिंदू महासभा बनी और आशारिया नरेन देव को अयोध्या में हराया गया एक आदमी लाया गया हिंदू महासभा का गोविन पलब पल ने उसको लड़ाया यह कहके कि यह बहुत जादा अथीस्ट है अगर यह आ गया तो हिंदू समाज चूट जाएगा आचारिया नरेन देव हराए गए और किसने हराया कांग्रेस ने हिंदू महासभा ने नहीं महासभा वादीव सहब जो यह स्वाल है कास्ट और क्मनल बेस्ट स्यास्ट देश की तो हमारी अध़ाय सबस्सरा बेसिध्या मारे मारे हैं अब आप सोचके कि अब बेल पे चूटे हैं अभी अन्के उनके मुक Cathemeyes चला है अभी आई बी के आफिसर की इंक्वारी और और लेकिन अमिश्य शाह एक ऐसा फेस है जिससे कि वो एक भय पैदा करेंगे जिसके लिए यूपी भेजे गए तो यह जो सियास्ट चाहिए यह दूसरे भय पैदा कर चुके हैं और लड़ी कि वह आएंगे तो आपको भय लगेगा इसको मुलायम और कांगरिस भुनाएगी के लिए कांगरिस के लिए मुलायम के लिए वह टार्गेट हैं जिनको वह भय दिखा करके डड़ा करके वोट लेते हैं नतीश तो अब लूजर हो चुके इसलिए कि एक महिना पहले सब के सब इंक्लूडिंग अधे जीबी सब नतीश की वाहवा कर रहे ते कैसे सरकार चल आज नतीश को जब अपनी गर्दी किसी की भी नहीं है अब वो सबसे बुरे हो गए तो वहां से भी ओकटे दूसरी तरफ यह हो गया कि अब लोगों को यह लगा कि वो जो कटिया डाले दो बैठे थे पासवान और लालू उन्होंने उस 15-16 परसेंट वोट पे अपना जोर बांदना शुरू कर दिया और उसका रिजट उनको मिलने लगा बिहार की सिच्वेशन आज यह है कि मुझे लगता है कि नतीश का संगटन तूटने के बाद नतीश भी नुकसान उठाएंगे बीजेपी भी नुकसान उठाएगी चलिए और गेनर वो होंगे यूपी की पो पोशिस अभी जारी है कर पाएंगे बचा पाएंगे हैं दीखे यहां बचाने की कोई बात नहीं है हम लोग जो कुछ भी कर नहीं है और घट्मंदन के वाल एक पार्टी के चाहने से नहीं चलता है घट्मंदन में किसी भी फार्टियां होती है सबका पराबर भागिदा होती है और गटमंदन तो ऐसे भी मिनिम्मम काम में प्रोग्ड्म के अधार बनता है रही आपने कहा रहा है ये यह आपने कहा तो पूछना सात्ति हुई इस तृटोंत नहीं संटा है साथ जी आपने कहा प्रदान मंत्री का दावेदार कोन होगा प्रदान मंत्री का उमिद्वार कोन होगा यह भारती जनता पार्टी तहीं करेगी यह गेड़ी यू नहीं कर सकती है और अगर इस प्रकार सा वो बेवार करते हैं यह बेवार गडवंदन धर्म के पिरुत है तो इसका क्या माना जाए यह गडवंदन का तूट अब अवश्य संभावी है देखे है हम लोग तो सट्था के लिए राइनिती नहीं करते हैं सिध्धान के लिए करते हैं इसमें कौन सा सिध्धान था है कि राइनिती में समू की चिंतन करने चाहिए व्यक्ति की नहीं नहीं लेकिन एक व्यक्ति को आप आप जो पाटी कभी कलेक्टिव लीडर्सिप की बात करती थी आज वो भी एक व्यक्ति को बढ़ा के चुनो लगने की तैयारी कर रहा है अपको मैं इतना चहूंगा कि प्रदानमंत्री के दावेधार होते हैं पर प्रदानमंत्री तो पीक होता है कि अगर आपका गठबंदन बिहार में नहीं टिक पाता है, नहीं रह पाता है, तूटता है, तो ऐसे में आपके तयारी क्या है, किस तरह से आप चुनाओगी तयारी करें बिहार में? देखिए हम लोग बिल्कुल तयार हैं हम लोग मिशन 2014 को देख रहे हैं कि इस देश के कांग्रेस को कैसे अटाना है यूपी सरकार ने इस देश को एक ऐसी सिटी में डाल दिया है जहां गरीब भूब से मर रहे हैं और यूपी सरकार के जिन समाम मंत्री गोटालों से अपना पीट बर रहे हैं ऐसे में नरेंद्र मोदी या अने लोगों के टापिक बनाने की बज़ा है हमारे घड़न्दन के मिक्रों को सोचना चाहिए कि इस देश को कैसे हम बचा है क्या बीजेपी एक आखनी सवाल सास्ती सब क्या बीजेपी नरेंद्र मोदी को प्रधान मंत्री बनाने से परहेज करेगी हमारे अहां संसदी दिवस्ता है संसदी दल है बरिष्ट लोगों का एक पैनल है वो लोग इस पर विचार करते हैं और बोलुक नहीं करते हैं और अभी इस मुद्धे पर अभी बहुत सास्त्री जी आपका घठवंदन तूट रहा है इसको तूट से बचाने के लिए क्या नितिश कुमार की जो मांग है कि आप नेंद्र मोदी को प्रधान मंत्री का उमीदवार न बनाए इस पर आप विच जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका बिलकूल बहुत साफ कर दिया बीजेपी का प्रवक्ता है कि हम किसी भी अनर्गल मंग को स्विकार नहीं करेंगे बात संकेत बहुत साफ है उपेंद्र जी बीजेपी के लिए भी पीछे हटने के लिए कि कोई गुजास नहीं बची है बीजेपी एक बड़ी पार्टी है राश्ट्ipर इपार्टी है उसे जित बहुत वी चारसा स्टी और चिनाू करों है तो दूसरी होती उसे किसी नेता को चुनने के लिए अपने जो rank and file workers उसका धिया रखना ही पड़ेगा और रखना भी चाहिए कोफी डेमोक्रेटिक प्राइर पार्टी है तो उसके काम होना चाहिए कई सारे अवधेश जी इसमें बात आ रही है आपसे जानना चाहता हूँ एक नेत्रत्यों का मसला है विचार की बात हो मुद्दों की बात हो कमन्विन प्रोग्राम की बात हो इन चीजों को दरकिनार करके दो व्यक्ति नैंद्र मोदी के लिए बीजेपी और नितिश कुमार ये दोनों व्यक्ति जिस तरह से आज एक गठवन्दन को जहां पर ले आए हैं इसे देश की सियासत पर क्या असर पढ़ने वाला है ये बताए क्या हमारी देश की सियासत वाब व्यक्तिवाद या हमेशा से यही रहा है देश की सियासत देखे संसदिय लोग तंत्र के बारे में गांधी जी ने बहुत साफ साफ भीव दिया था अंतता हम कहते संसदिय हैं लेकिन कोई ने कोई चेहरा हो जाता है और हम लोग जब पुलिटिकल साइंस के विद्यार्थी थे तो ये पढ़ते थे कि भारत में देश कुमार ने लगातार जिस सीमा बांध करके अगर नरेंद मोदी का मुद्दों के आधार पर विरोध करते तो बीच का एक रास्ता निकल सकता था लेकिन जब व्यक्ति अपने रास्टिडिये पडिशत के अधिवेशन में अपने संगठन पर अपने सिध्धान पर सरक के बिरूध आंदोलनों पर भविष के कारकरम पर बोलने की बजाए 85% भाषन का हिस्सा एक ब्यक्ति पर केंद्रित करेगा तो उस गठजोर के रहने का कोई मतलम नहीं है संसदिये लोक तंत्र में संख्या बल लोक सवा का महत्पुर्ण है सारी पाटियां इसी के अनुसार गरना करती है इस समय सिध्धान्त और विचार इस देश में गौन हो गए है इसलिए हम लोग बार बार कह रहे हैं कि एक नया विकल्प खरा होना चाहिए ना तो देश विकल्प नडेंद्र मोदी है ना लाल की साडवानी है ना नितीज कुमार है ये सब की राजनीती एक ही है केवल अंतर केवल दल के नाम का अंतर है इनके भाशा का अंतर है लेकिन सब एक ही प्रकार की राजनीती करते हैं इसलिए राज्ट्रिये राजनीती मे मेरी द्रिष्टी से इसका तीन प्रभाव है जो पहले से आ रही सिद्धान तहीन सत्ता की राजनीती है वह और सशक्त होती हुई दिखेगी दूसरा ये है कि केंद्रिय अस्तर पर जो एक गठजोर एंडिये का जो पहला साथी जनता दलिव था क्योंकि मैं मानता हूँ कि सेना और अकाली दल तो पहले से भाजपा के साथ थे वो एंडिये नहीं भी बनता तब भी इनके साथ होते वो पहले साथी के तूटने से एक गठजोर को लेके जो उम्मीद हो सकती थी वो धारा साई होगी भविस में क्या होगा नहीं कहा जा सकता है और साथ ही साथ जो बि एक्तिकत रूप से मुझे एक ALEX कर दिया है मैं दूसरा कोई होता हमारे मित्र हैं तो साइद इसका मैं दूसरे रूप में उततर देता लेकिन कभी मैं नीजी अस्तर पर किसी के बारे में बहस में कभी कोई वक्त अब न देता हूं नो उसको लेता हूं मेरा इतना ही कहना है कि अगर मेरा कहीं affiliation हो तो मैं उस party में जा करके काम करूंगा, मुझे किसी ने रोका नहीं है, मेरा अगर affiliation हो पत्रकार के नापने नहीं तो वो केवल सच से affiliation हो सकता है, आपको किसी party से जोड़ा नहीं है, आप भी independent, भी independent, विचार का affiliation है, मैं अगर कोई affiliation है, तो भारत का हित किस में है, किस में सांती हो सकता है, समाधिक समन में हो सकता है, लेकिन कोई बात आएगी कि नडेंदर मोदी हो या उसकी जगब अधीव साहिब हो, तो मुझे जो सच लगेगा, आप भी independent हूँ, आपकी राय का मैं कदर कर रहा हूँ, मैंने ये कहा कि मेरी अपनी राय है आप भी independent है, आपकी अपनी राय है, आपको मैंने अफिलेट नहीं किया है, पहली बात, दूसरी बात जो अभी आपने कहीं, मैं इसमें कहूँ, कि देखे अब बीजेपी के पास ने एक अपना line of action ले लिया है, वो नरेंद मोदी को अपना सिपे सालार बना के maximum vote हासिल करें अगर वो उस लिविल पे magic figure पे आते हैं, तो नरेंदर मोदी रहेंगे, लेकिन जब election हो जाएगा, एंडिये का formation की दरूरत पड़ेगी, तो बीजेपी के पास कई चेहरे हैं, उसमें राजनात सिंग भी है, उसमें सुस्मा सोराज भी है, और उसमें खुद अरुन जैटिल भी हैं, उस वक्त वो खुद से इनको पीछे करके, क्योंकि एंडिये के लीडर बनना, आज की डेट में, मुझे लगता है, नरेंदर मोदी के लिए इतना आसान नहीं है, लेकिन election के लिए उनके पास best choice, इस वक्त नरेंदर मोदी है, एक सवाल है उपेंदर जी, नितीश और इतने कच्चे खिलारी नहीं है सियासत के, बिहार की सियासत को वो भी बहुत दिनों से उन्होंने देखा है कि कहा किस के साथ मिलने से कब किस तरह का राजनितिक फाइदा निकलता है, ये बहुत ही पक्के खिलारी है उस मैदान के, ये तो मैं जानता हूँ, उनी सुपन है कि खिलाफ है, उसका असली कारण है, कास्ट पॉलिटिक्स, भिहार की चास्ट पॉलिटिक्स है, उसमें नितिशकुमार और उनकी पार्टी का बजूद ही मात्र इस लिए है, नितिशकुत पुश क्यों कर रहे हैं? खुर ऑगे हैं, बीजेपि निर्न मोदी को प्रोजट तो उनके लिए तो बहतर होता कि BJP के साथ हमिल के वो रहते फिर अभी भी उनको खोने के लिए बहुत कुछ नहीं है नितीश कुमार वहां एंटी लालू की पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं नरेंदर मोधी के नाम पर BJP से अलग हो जाएंगे फिर लोक सवाचनाय मालिया पिट पार्टे लिए विए रिस्क के लिए विए रिस्क एक लुए कर रहा हूं कि अगर हमारी पार्टी हार भी जाती है तब भी कुछ खोने को नहीं है फिर BJP के साथ दुबारा संबनाने का विकल्प खुला रहेगा अनके पास अगर मानलिया कि इज्यागी साबने कहा कि अगर पूरी तरह से करके उसको उनको क्या मिलेगा उनको अपनी पार्टी के वजूद को बनाए रखने के लिए एक सम्भाव नहीं रहे है उस वह वजूद तो कास्ट पॉलिटिक्स का जैसे दातिया सब्सक्राइब तूटता है वह दिलिप जी किसी व्यक्ति को आप जब करते हैं सब्सक्राइब तो उसका माथा घूम जाता है उनकी स्टेट में आपके पास आता हुदेश जी मैं यह का रहा हूं कि इनका जो सोचल बैग्राउंड है नितिश कुमार नरेंदर मोदी का पिछड़े बर्ग से आते हैं पिछड़ा बर्ग जैसे इसे लालू से नाराज होता गया उनितिश कुमार को अपने साथ जोड करके उनको आगे बढ़ा करके जो लालू से नाराज हो रहे थे पिछले बर के वोटर्स उसको अपनी और खीचा और संख्या बढ़ गई तो इसके कारण जनता अदल्यू का वजूद आया नितिश कुमार का वजूद आया नहीं तो नितिश कुमार ने उसे पचाने खत्म हो चुके थे अब है कि अगर नरेंद कुमार मोधी प्रोजेक्ट हो जाते ने था जनता दल्यू के निता लोग है उसे मेरी व्यक्तिश जो बाचित है निजीव बाचित है उसके अग्जेक्ट वर्ट से यह है उनके निताओं का कि OBC की मलाई हम BJP को नहीं खाने देगे लडाई उसकी है और वह एक चोला है वह मुखोटा है उसमें है कि अपनी बावाही रूपते हैं उसमें कुछ मुस्तलमान के वोट भी आसिलोट आ जाते हैं जो जनलिस्ट है पत्रकार है उसके बीच में बहुत उसका खैरक्वाब बनते हैं अस्री है जो बजूद की लड़ाई कास्ट पॉलिटिक्स पे अधारित है उसका एक निसाना तो ही है लेकिन बिहार के अधिकांस भाजपा के बड़े नेता इस समय पिछरी पिछरी जाती से ही आते हैं दो तीन उपर के नेताओं को छोड़ दें तो सुसील मोधी जो उप मुख मंत्री है उसी जाती पिछरी जाती के चेहरे के रूप में नहीं है वो यह कुछ रहे थे की कैलकुलेशन कैसे गलत हो गया कई बार जब व्यक्ति की अत्यधिक प्रसंसा हो जाती है कि आप ज़्यादा लोग प्रिये हैं लोग आपको चाहते हैं तो मनुस्य का माथा घूम जाता है वो दुनिया में सबसे अपने को उपर मानने लगता है और इस समय आप जानते ही हैं कि मीडिया में कुछ ऐसे खिलारी है जो आपको पुरसकार दे करके पुलिटीसियन आप दी यार अरे आपकी तो बहुत अच्छी पॉलिसी है लेख लिख करके और बिहार में सरकारी खजाने का केंटिन रिख कुमार कि बगार भारतिये जनता पार्टी के वहां जनता दली है वजूद जैसा उपयन जी का रहे है बिलकुल कम है खत्म जैसा हो जाएगा उनकी पार्टी तूट जाएगी और लोगसभास अदस जो उपय wanji का रहा थे दो तीन लोग सभास अदस उनने तो नितीज कुमार की ना समझ पूर्ण जो है नीती के कारण और मैं तो ये भी कहूंगा कि उन्हें राष्टिडिये पडिसाद में लगता है वो बहग गये थे बोलते बोलते इतनी सीमा पार कर गये थे कि उसी दिन गटवंदन टूड जाता अगर भारकियंता पार्टी चाहती हमारा समय एक छोड़ी से ब्रेक का हो गया है ब्रेक के बाद जल्द वापिस लौटे